हेलो, मैं डॉक्टर राव। आज हम जो टॉपिक डिस्कस करेंगे वो है Tight Frenulum. Frenulum क्या होता है, इसको क्यों हमें रिलीज करना पड़ता है और इससे क्या प्रॉब्लम होती है। शॉर्ट टॉपिक होगा। सबसे पहले frenulum क्या है। जो मेल्स अगर अपना penis की स्किन को, जो ऊपर स्किन होती है उसको पीछे करें तो देखेंगे पीछे की ओर एक टाइट स्किन का टैग होता है, एक धागा सा होता है जो <clears throat> ऊपर पेशाब के रास्ते के जस्ट नीचे अटैच होता है और नीचे वो स्किन से अटैच होता है। तो बहुत से लोगों में ये छोटा होता है या टाइट होता है, तो उसको होने से क्या प्रॉब्लम होती है, जिसको हम Tight Frenulum या frenulum breve कहते हैं। प्रॉब्लम क्या होएगी कि जब आप सेक्स करेंगे या penis में जब erection आएगी तो वो धागा, क्योंकि वो टाइट है, वो penis की टिप को नीचे की ओर ऐसे खींच देगा, टेढ़ा कर देगा, तो उससे फुल erection नहीं आ पाती या penis का पूरा साइज बड़ा नहीं हो पाता। तो इसको रिलीज करने के लिए एक छोटे से प्रोसीजर की जरूरत होती है जिसको कहते हैं Frenuloplasty. इस जो ये धागा है या frenulum है, इसको हम लंबा कर देते हैं प्लास्टिक सर्जरी से। छोटी सी प्लास्टिक सर्जरी होती है, कुछ टाके लगते हैं, टाके एब्जॉर्ब होने वाले लगते हैं, आपको ना कोई पट्टी होती है, आप करा के फौरन जा सकते हैं। उससे ये इसको रिलीज करेगा, ये जो इस धागे को, तो ये वापस लंबा हो जाएगा, सीधा हो जाएगा। और अगर ये टाइट है बहुत ज़्यादा तो अगर आप सेक्स करेंगे तो इसमें ये एक तो penis टेढ़ा रहेगा, दूसरा उसकी लंबाई पूरी नहीं आएगी, और तीसरा इसमें दर्द होगा, इसमें bleeding हो सकती है अगर ये बहुत ज़्यादा टाइट है। और bleeding बार बार होगी क्योंकि ये फटेगा फिर दोबारा से जुड़ेगा, या आप सेक्स करेंगे, सेक्स करते वक्त आपको दर्द होगा तो आपकी erection में भी प्रॉब्लम आ सकती है। दूसरा इसको निकालने का ये फायदा होता है बहुत से पेशेंट्स में कि यहाँ पे ये जो एरिया होता है जिनमें ये टाइट होता है, उनमें ये एरिया बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है। सेंसिटिव होने के कारण यहीं पे frenulum के आसपास ही सेंसिटिव होने के कारण वहां से बहुत ज़्यादा आपको नर्वस स्टिमुलेशन मिलती है, तो आपकी इजैकुलेशन यानी आपका जो penis है वो जल्दी इजैकुलेट कर देता है, तो टाइमिंग कम हो जाती है। जब हम इसको हटाते हैं, इसको लंबा करते हैं, तो यहाँ की जो बहुत छोटी छोटी नर्व्स है वो हट जाती है, जिस कारण से बहुत से लोग जिनमें Tight Frenulum होता है और उनकी टाइमिंग कम है, उनको टाइमिंग में भी फायदा मिलता है। तो ये दो फायदे हमने आपको बताए कि एक तो ये जो इनका टेढ़ा हो जाता है या यहाँ पे चोट लगती है या सेक्स करते वक्त दर्द होता है या ब्लड आता है, वो इसको सीधा करा सकते हैं। आके local anesthesia में होते हैं, सुन करके फटाफट से सर्जरी कर दी जाती है, आप घर चले जाते हैं, ना कोई पट्टी होती है, कुछ भी नहीं होता, टाके भी घुलने वाले ही लगते हैं। या फिर इसको दूसरा इसमें फायदा ये होता है कि मैंने क्या बताया, दोबारा से रिपीट कर रहा हूँ, सेक्स टाइमिंग को इंक्रीज कर देता है जिनकी यहाँ पे सेक्स सेंसेशन बहुत ज्यादा होती है, तो इसको Frenuloplasty सर्जरी कहते हैं।
और penis की जो Tight Frenulum है उसको ठीक करने की ये सर्जरी है। आप जानते हैं क्लिनिक मेरा गुड़गांव में है, जहां पे मैं हमेशा अवेलेबल होता हूं संडे को छोड़कर 10 बजे से 7 बजे तक, और लखनऊ में महीने में एक दिन आता हूँ। ये सर्जरी आप दोनों जगह करा सकते हैं। अगर लखनऊ कराना चाहते हैं तो हमें इन्फॉर्म जरूर करें कि मैं ये सर्जरी कराना चाहता हूँ। गुड़गांव में तो आके आप कभी भी करा सकते हैं। आपने अपना टाइम दिया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.